सबसे पहला इंपॉर्टेंट अटैक काशी पर कुतुबुद्दीन ऐबक ने किया। जैसे मैंने आपको बताया कि पर्शियन इतिहासकार लिखते हैं, हजार मंदिर तोड़े और औरंगजेब ने वो स्थान मंदिर का ले लिया और मस्जिद बनाई। अब हैरा, मतलब ये कहानी बहुत दर्द भरी कहानी है। अगर आप काशी जाएं तो आप लोगों को कहें भाई मेरे को बिंदु माधव मंदिर ले जाओ, ठीक है, तो आपको वो ले जाएंगे। कहाँ ले जाएंगे? औरंगजेब की जो मस्जिद है उसके पीछे छोटी गली है, उसमें आपको पहली मंजिल चढ़नी पड़ेगी और वहाँ पे एक छोटा कमरा है और वहाँ पे बिंदु माधव की पूजा पूजा हो रही।
हम्म। हम्म। एक छोटी सी प्रतिमा है, प्रतिमा है उधर।
हाँ, आप इमेजिन करिए, इतना विशाल मंदिर था, अब ये छोटा जैसे कोठड़ी की तरह।
ओके। नमस्ते मीनाक्षी जी, बहुत बड़ा सौभाग्य है मेरा कि आज आप मेरे साथ ये मेरे podcast पे आए हैं। And thank you so much Vaibhav भैया एंड डीओ न्यूज़, जिन्होंने अपना स्पेस दिया मुझे आपको होस्ट करने के लिए। तो इनके बारे में थोड़ा बता ही देता हूँ। She is a historian. Historian हमारे यहाँ पे थोड़ा सा <laughs> डार्क एरिया आता है, बट यहाँ पे ही मीनाक्षी जी का जो वर्क है ना, ये हमारी हिस्ट्री को एक्चुअली डिजर्विंग एफर्ट देता है या उसको एक ट्रू लाइट में लाता है। और फिर इनकी ओवर टेन बुक्स है, she has authored more than ten books and twenty twenty में पद्मश्री से इन्हें नवाजा गया, जिसमें लिटरेचर एंड एजुकेशन में के फील्ड में इनकी कंट्रीब्यूशन पे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इन्हें वो अवार्ड दिया। सो, आज चलते हैं uh, हमारा जो मेन मुद्दा है उस पर।
फर्स्टली, uh, मेरे को आमंत्रित करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और मैं उम्मीद करती हूँ कि आपके दर्शकों को ये podcast, अ, इंटरेस्टिंग लगेगा, उनके लिए जानकारी नई नई मैं पेश करने की कोशिश करूँगी।
मैं श्योर हूँ कि जब कोई भी आपको देखता है कोई भी वीडियो में, उन्हें हमेशा डेफिनेटली नई चीज़ मिलती है। आपको पता नहीं है ये मेरा कितना बड़ा सौभाग्य है कि आप मेरे सामने बैठे हैं।
Thank you so much.
तो चलते हैं हमारे टॉपिक पे। अभी बहुत ज़्यादा मेन स्ट्रीम में राम मंदिर की जो प्राण प्रतिष्ठा हुई, उसके बाद से थोड़े टाइम पहले से भी GYANVAPI का चालू है। रिसेंटली पूजा करने का परमिशन मिला, फिर कृष्ण जन्मभूमि पे भी टॉपिक शुरू है। हमारा फोकस थोड़ा उसके पहले ले जाता है, क्योंकि सिर्फ ये तीन मंदिर ही नहीं थे मेन हमारे मंदिर। ऐसे कहते हैं ओवर फोर्टी थाउजेंड temples, उसका भी एक्चुअल फिगर नहीं है हमारे पास, उससे ज़्यादा ही होगी। और आपकी एक बुक है फ्लाइट ऑफ डेइटीज, बड़ी इंटरेस्टिंग उसमें है। मैं ज़रूर उसको और डिटेल में पढ़ूंगा, पर मैंने कुछ पॉइंट्स बनाए, पर आपके पास बहुत कुछ इंटरेस्टिंग है।
uh, before coming to GYANVAPI. So let's get start from there.
Yes. Actually मध्यकाल का जो इतिहास है वो इतना दुख भरा इतिहास है और उसको हम भूल जाएं, उसका प्रयत्न आज़ादी के बाद एक इतिहासकारों का गुट था, इनको हम मार्क्सवादी इतिहासकार कहते हैं। तो उनका ये प्रयत्न था कि ये जो मध्यकाल का इतिहास है और दर्द भरा अनुभव है हिंदू समाज का, उसको लोग भूल जाएं, और वो काफी हद तक वो सफल रहे। उन्होंने यह प्रयत्न क्यों किया? हम सब जानते हैं कि देश का विभाजन धर्म के आधार पर हुआ। धर्म के आधार पर हुआ, लेकिन ये भी ध्यान रखना है कि अधिकांश लोग जो बंटवारा चाहते थे वो पाकिस्तान नहीं गए, वो भारत में रहे।
Hmm.
तो अब ये मार्क्सवादी इतिहासकारों के सामने ये चुनौती थी कि कैसे जो लोग रह गए वापस, उनके पूर्वजों का जो काम रहा है इतिहास में, जो उनकी भूमिका थी, उसको लोगों के ध्यान से हटा दें। तो उन्होंने दो तीन प्रयत्न किए। सबसे पहला प्रयत्न ये किया कि उन्होंने आर्थिक इतिहास पर जोर दिया। आर्थिक इतिहास पर जोर दिया तो सांस्कृतिक और सभ्यता के ऊपर बिल्कुल ध्यान नहीं दिया। नहीं, बहुत से विद्यार्थी हैं
Hmm.
जो उस समय पढ़े दिल्ली विश्वविद्यालय में, इंग्लिश मीडियम स्कूल्स में और विश्वविद्यालयों में, वो ये इतिहास अपना एक्चुअली भूल गए थे।
Hmm. Okay.
उनमें से मैं अपने आप को भी शामिल करती हूँ, क्योंकि दिल्ली यूनिवर्सिटी में मेरे इतिहासकार प्रोफेसर्स जो थे वो वामपंथी थे और बड़े-बड़े नाम थे।
अच्छा।
उनका नाम लेने का कोई मायने नहीं है, लेकिन आ, मैं सिर्फ ये उदाहरण इसलिए दे रही हूँ कि जिस परिवार से मैं आती हूँ उस परिवार में भी जब इतने राष्ट्रवाद वादी लोग थे, उसमें भी एक मार्क्सवादी इतिहास ने कैसे मुझे अपना इतिहास भुला दिया।
हाँ जी।
और फिर मैंने कैसे कैसे वो कदम पीछे लिए और अपने इतिहास को दोबारा ढूंढा।
हम्म।
So that is point number one. अब जब हम ये इतिहास को दोबारा, और अब तो लोगों में इतनी चेतना है, सब जानना चाहते हैं कि मध्यकाल में हमारे साथ हुआ था, हुआ क्या था।
हम्म।
तो मध्यकाल में क्या हुआ था वो मैं अभी बताती हूँ, लेकिन उससे पहले मैं एक दो और विषयों पर ध्यान देना चाहती हूँ। वो ये है कि हम सोचते हैं कि भाई तुर्की आए, उन्होंने जो करना था किया, और जो भारत के निवासी थे उन्होंने उनकी तरफ से कोई रिएक्शन नहीं था। लेकिन ये एक बहुत गलत फहमी है।
हम्म।
और सबसे पहले हम में से कितने लोग हैं जो ये जानते हैं कि उस समय के लोग, उन्होंने अपना इतिहास लिखा जैसे उनके सामने हो रहा था। मैं उदाहरण देना चाहती हूँ कि जब महमूद गजनवी ने गजनी सोमनाथ पर आक्रमण किया तो एक वहां के एक मंत्री थे और उनका नाम था धनपाल, और उन्होंने वो उन्होंने वो गवाह थे जो हो रहा था, और उन्होंने लिखा कि महमूद गजनवी यहाँ यहाँ आए और इन शहरों पर उन्होंने अपना प्रहार जिस तरह से किया।
हम्म।
और वो लिखते हैं, एक उदाहरण देते हैं कि जब वो महमूद गजनवी वापस जा रहे थे तो रास्ते में उनको एक जैन मंदिर मिला और उन्होंने प्रयत्न किया महावीर की मूर्ति को वहां से उठा के फेंक दें। और वो लिखते हैं कि वो मूर्ति को हटाने के कितने प्रयत्न किए, हाथियों को भी लाया, रस्सी से उसको बांधा, लेकिन वो नहीं हटा सके।
अच्छा, ओके।
अब ये सच है कि नहीं उसमें मैं नहीं जाना चाहती, लेकिन ये उद्देश्य क्या था धनपाल का जब वो लिख रहे थे, उनका ये उद्देश्य था कि हमको कमजोर मत समझो और तुमने हमारे ऊपर प्रहार किया है, हम धर, हमारे धर्म पर अटैक किया है, इसका ये मतलब नहीं कि हम अपने धर्म को छोड़ देंगे।
हम्म। हम्म।
ठीक है। एक और दो तीन और मैं उदाहरण देना चाहती हूँ। चौदहवीं शताब्दी में एक लेखक थे, लेखक नहीं थे, विचार यू नो थिंकर थे, उनका नाम था जिन प्रभा सूरी। तो जिन प्रभा सूरी ने उत्तरी भारत में जिन जिन स्थानों पर तुर्की आक्रमण हुए थे उन सब स्थानों पे वो गए और उन भक्तों को दिलासा देते हैं। वो कहते हैं कि खंडित मूर्तियां भी उतनी शक्तिशाली हैं।
हाँ जी।
आजकल तो हम सोचते हैं कि खंडित मूर्ति की हम पूजा नहीं कर सकते, लेकिन वो विचित्र समय था और इसलिए नई सोच की जरूरत थी।
हाँ। हम्म।
तो वो कहते हैं कि खंडित मूर्तियां भी उतनी ही प्रभावशाली हैं जितनी वो पहले थी और उनकी पूजा मत छोड़ो। तो एक ये है। दक्षिण में मैं उदाहरण देना चाहूंगी, दो उदाहरण। एक महिला है, महिला थी, वो विजयनगर राजकुमार की पत्नी थी।
ओके।
तो उन्होंने एक संस्कृत में एक काव्य लिखा और वो काव्य सौभाग्य है हमारा कि वो बच गया, एक ही कॉपी बची और वो और वो पूरा नहीं बचा।
हम्म।
वो क्या हुआ कि बीसवीं शताब्दी के आरंभ में एक व्यक्ति लाइब्रेरी में गए किसी काम करने के लिए और लाइब्रेरी में वो एक पुस्तक को कंसल्ट कर रहे थे, पढ़ रहे थे और उनको ये काव्य उस पुस्तक में मिला। तो सिर्फ एक ही कॉपी है और जैसे मैंने कहा बहुत पेजेस नहीं है, लेकिन मदुराई विजय उस काव्य का नाम है और वो जो हमको अंग मिले हैं, बचे हैं, तो वो बताती हैं कि देवी मेरे पति को सपने में आई और उन्होंने कहा, उठो कामबन, क्या कर रहे हो?
हाँ। हम्म। हम्म। हाँ।
कावेरी लाल हो गई लोगों के खून से, मंदिरों में मृदंग की आवाज नहीं आ रही, जानवर वहां पे घूम रहे हैं, उठो तुम धर्म को दोबारा स्थापित करो। तो ये हम जैसे हम सोचते हैं कि भाई हिंदूज की तो कोई रिस्पॉन्स नहीं थी, वो तो उनके मंदिर टूटते रहे और वो कुछ कर नहीं रहे, ये बिल्कुल गलत है। और लास्ट उदाहरण मैं दे, देना चाहूंगी क्योंकि सब तिरुपति का नाम सबको पता है।
हाँ जी।
तो तिरुपति से हम एक व्यक्ति ने सौ वर्सेस का एक काव्य लिखा तेलुगु में, और सौ वर्सेस में से एक वर्स हमको नहीं मिला, तो 99 वर्सेस उस काव्य के हमारे पास बचे हैं।
ओके।
और वो जो भक्त है वो तिरुपति जाते हैं और बालाजी को कहता है कि आप ऐसे क्यों कुछ नहीं कर रहे, ये लोग आ रहे हैं मंदिर को आ, मतलब मंदिर के प्रति कोई श्रद्धा नहीं है, जूते लेके आ रहे हैं और इतने आप आपका ये जितनी आपको आदर चाहिए वो कुछ नहीं हो रहा, तो आप क्यों नहीं?
हम्म। हम्म।
और वो खूब अपनी शिकवा गिला उस कविता में लिखते हैं।
हम्म। ओके।
फिर आज लास्ट जो पंक्ति हैं वो कहते हैं, भगवान मुझे माफ कर दीजिए, मैंने गुस्से में क्रोध में इतना कुछ आपको कह दिया, लेकिन मैं बिल्कुल अपने आप को कंट्रोल नहीं कर पा रहा कि जिस तरह से हमारे मंदिरों में जो हो रहा है और मुझे लगता है इसलिए मैंने किया, मुझे माफ कर दीजिए। तो ये जो काव्य हैं, ग्रंथ हैं, ये तो हम भूल गए ना, कितने लोगों को याद है।
उदाहरण। हम्म।
अब आपने दूसरा प्रश्न पूछा कि भाई क्या रिस्पॉन्स थी।
हाँ जी।
अब ये जो रिस्पॉन्स थी दुनिया में, किसी भी देश में ये रिस्पॉन्स नहीं आई। देखिए, जब अरब और तुर्की आर्मी विश्व के और देशों में गई, इजिप्ट, ईरान, सीरिया, तो वो वहां पर उनका पूरा ऑलमोस्ट उनको उनका धर्म परिवर्तन हो गया था और वो जो संस्कृति सभ्यता थी उसका कुछ नहीं बचा।
हो चुका। हम्म। हम्म। हम्म।
जो शेष बचे हैं वो म्यूजियम्स में हैं।
हम्म।
भारत एकमात्र देश है जिसमें ये युद्ध, सभ्यता का युद्ध, संस्कृति का युद्ध हजार साल तक चला। लोगों ने आ, क्या वजह से कुछ लोगों का धर्म परिवर्तन हुआ, क्या मजबूरी थी, क्या थी, लेकिन ये सभ्यता कमजोर हो गई, इसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन ये तब भी बची रही। अब इसका महत्व क्या है? उत्तरी भारत में 18वीं शताब्दी तक कोई मंदिर बचा नहीं था,
हम्म।
सब कुछ साफ कर दिया था। हम बाद में काशी की बात करेंगे।
ओके।
तो वहां पे कुतुबुद्दीन ऐबक जब आए तो वो कहते हैं कि हजार मंदिर उन्होंने काशी में तोड़े।
हजार?
हजार। ये मैं नहीं कह रही, ये जो उस समय के इतिहासकार थे जिन्होंने फारसी में, क्योंकि उनके लिए बहुत गर्व की बात थी, तो वो तो सारा रिकॉर्ड करते थे, नहीं कोई मतलब नहीं था, क्योंकि उससे तो उनकी इज्जत बढ़ रही है अपनी समाज में।
हाँ। उनका छुपाने का मकसद नहीं था। हम्म।
तो अब ये हम डिस्कस करेंगे, लेकिन मध्यकाल का मेरे अनुसार सबसे, मतलब कि क्या मैं बताऊं, सबसे इंपॉर्टेंट, मतलब कि ये कहानी कि एक समाज खत्म हो गई, लेकिन तब भी उन्होंने अपने भगवानों को छोड़ा नहीं।
हाँ जी।
और कैसे नहीं छोड़ा? क्योंकि हर मंदिर का इतिहास अगर आप पढ़ें, मंदिर को तो बचा नहीं सकते थे क्योंकि मंदिर इतने विशाल बिल्डिंग्स थी।
हम्म।
तो मंदिर में सबसे प्रिय क्या था? मूर्ति।
हाँ जी।
तो उस मूर्ति, मंदिर की मूर्ति को बचाने के लिए क्या-क्या संघर्ष, क्या-क्या परिश्रम किया, ये कहानी रोंटे खड़े हो जाएंगे, आंखों में आंसू आ जाएंगे। मैं दो तीन उदाहरण दूंगी अगर आप
प्लीज आप जितने देना चाहते हैं।
नहीं। सबसे पहला आक्रमण हुआ अरब का सिंध में।
ओके।
तो सिंध में सन टेम्पल था, उसकी पूरी देश में बहुत मान्यता थी और कोने कोने से लोग वहाँ पे जाते थे, राजा महाराजा अपना चढ़ावा भेजते थे। और ह्यून सैंग जो सेवन सेंचुरी में बुद्धिस्ट ट्रैवलर हैं, वो वहाँ पे गए थे और उन्होंने दिखाया, उन्होंने लिखा कि मैं यहाँ पे गया था, ये मूर्ति है, इस मतलब पूरा डिस्क्रिप्शन वगैरह दिया है। तो वो आई विटनेस अकाउंट थे, ठीक है।
हम्म।
तो उस अकाउंट की बहुत इंपॉर्टेंस है। तो ये थे ह्यून सैंग। उसके बाद हम देखते हैं कि मोहम्मद कासिम आक्रमण कर, और मोहम्मद कासिम को बताया जाता है कि यहाँ पे इस इलाके की उन्नति का कारण ये मंदिर है।
ओके।
तो मीर कासिम को लगता है कि भाई इस इसमें इतना चढ़ावा आता है, तो मंदिर के पुजारी को बोलते हैं कि पुजारियों को बोलते हैं कि आ, मैं मंदिर को छोड़ देता हूं अगर मेरे को इतना हिस्सा चढ़ावे का
अच्छा।
दें। तो ये तो उनका बड़ा पुराना स्टाइल था कि हर जगह चढ़ावा को आ, हमको दे दें हिस्सा। इसका अयोध्या में भी है, काशी में भी है, मथुरा में भी है, वो सब जगह हम डिस्कस करेंगे।
ओके।
तो उन्होंने कहा ठीक है, लेकिन उसके बाद पता नहीं उन्होंने उस मंदिर को तोड़ दिया।
मतलब वो झूठ झूठा प्रॉमिस था उनका कि ओके।
अब मुझे नहीं पता क्या था, लेकिन मन पुजारियों ने कहा कि हम देने को तैयार हैं। लेकिन क्या हुआ, पहले उन्होंने गाय का मांस का हार, हार पहना दिया मूर्ति को, और फिर मतलब जिस तरह से अपमानित कर सकते हैं, और उसके बाद किसी समय वो मूर्ति भी गायब हो गई और मंदिर टूट गया। लेकिन मतलब कि हमको प्रेरणा लेनी चाहिए। अब हम सोच रहे हैं कि हम अपने इतिहास को उलट देंगे और अपना जो खो गया था उसको वापस लेंगे, हम ये हम ये सोच रहे हैं ना अभी।
हाँ जी।
तो ये आ, मुल्तान में उन्होंने क्या किया, उन्होंने कहा कि हम भगवान की पूजा नहीं छोड़ सकते,
हाँ।
तो एक लकड़ी की मूर्ति बना और लकड़ी की मूर्ति पूजे पूजना शुरू किया।
हम्म।
और जब भी आक्रमण आता होता था या खतरा होता था, वो लकड़ी की मूर्ति लेके भाग जाता, ताकि हम मूर्ति पूजा नहीं छोड़ेंगे और हम अगर आपने एक मूर्ति हमारी तोड़ी है तो हम उसकी जगह दूसरी ले आएंगे, दूसरी ले आएंगे। तो ये कहानी सब जगह है। क्योंकि मैं सारा उत्तरी भारत का नहीं देना चाहती, मैं बताना चाहती हूँ कि दक्षिण में भी है। दक्षिण में Shri Ranganath टेम्पल के बारे में सब सुना है, ठीक है, आज भी इतने लोग वहां पे जाते हैं।
तो Shri Ranganath मंदिर पर पहला आक्रमण अलाउद्दीन खलजी की, सॉरी, पहला आक्रमण मलिक कफूर ने किया, ठीक है।
हम्म। ओके।
तो उस टाइम जब आक्रमण हुआ तो लोगों को तो पता नहीं था ना कि ऐसे भी कुछ हो सकता है, तो वो बिल्कुल तैयार नहीं थे, ठीक है।
हम्म। हम्म हम्म।
उसके बाद दूसरा आक्रमण हुआ। अब जो दूसरा आक्रमण हुआ तो जो पुजारी और भक्त थे वो मूर्ति लेके भागे, बाकी तो कुछ बचा नहीं सकते थे। और वो उस मूर्ति को लेके कहाँ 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 दक्षिण में गए, क्योंकि भाई सेनाएं, तुर्की सेनाएं पीछे आ रही हैं।
हम्म।
फाइनली वो पहुंचे Kerala में।
ओके।
और जब वो Kerala पहुंचे तो वो हैरान हो गए कि इतने मंदिरों के पुजारी अपनी मूर्तियां लेके भी Kerala पहुंच गए।
अच्छा। ओके।
मतलब सब शरण ले,
हम्म।
लेने, तुर्की आर्मी से बचना है, अपनी मूर्तियों को बचाना है, क्योंकि वो तुर्की आर्मी आर्मी वहां तक नहीं पहुंच सकती थी ना उस टाइम।
तो सब Kerala ही आए हैं।
ये तो प्रारंभ में आक्रमण की बात कर रही हूँ।
हम्म।
So they went to Kerala. तो इसका मतलब है आप इमेजिन करिए, हम सोचते हैं कि भाई उत्तरी भारत में ही अटैक्स हुए, दक्षिण में नहीं हुए। दक्षिण में भी खूब हुए, कितने सारे तो खत्म हो गए। तो अब वो Kerala पहुंच गया Shri Ranganath की मूर्ति।
हम्म।
और आ, कुछ समय बाद हमको सूचना मिलती है कहाँ से, तिरुपति से।
ओके।
तो क्या होता है कि एक जमींदार तिरुपति गए थे, जैसे लोग जाते हैं भक्त पूजा वगैरह करने के लिए, और वहां पे ये रंगनाथ की मूर्ति देखते हैं और वो ये इन पुजारियों को बोलते हैं ये तो मेरे मंदिर की मूर्ति है, यहाँ पे कैसे आ गई।
<laughs>
तो आ, आ, उन्होंने कहा मेरे को ये मूर्ति वापस ले जानी है।
अच्छा।
तो उन्होंने कहा ठीक है।
ओके।
तो वो मूर्ति को नहीं, क्योंकि उनको पता था ना, तिरुपति में उनको पता था ये मूर्ति रंगनाथ की बाहर से आई है।
मतलब कोई डिस्प्यूट नहीं था। हम्म।
उन्होंने मंदिर एक छोटा सा बनाया था रंगनाथ के लिए, उसका मन अभी भी आप जाएंगे तो आपको रंग मंडप उस जगह का नाम होगा, ठीक है।
ओके।
तो उन्होंने कहा आप ले जाइए।
हम्म।
तो वो जो जमींदार था या फ्यूडल लॉर्ड था, जो भी छोटा आदमी था, मतलब छोटा उसका पद था, आदमी तो क्या छोटा था, तो वो वहां पे अपने अपने इलाके में कुछ देर तक Shri Ranganath की मूर्ति रखी और फिर Shri Ranganath की मूर्ति उस मंदिर में जाके दोबारा स्थापित की जहां से वो भाग मन पुजारी ले गए थे।
हम्म हम्म।
और रंगनाथ मंदिर में अगर आप जाएंगे तो दीवार पे एक शिलालेख है।
ओके।
और वो कहता है, उस शिलालेख में लिखा है कि ये व्यक्ति श्री रंगनाथ को तिरुपति से इस दिन इस सन वापस लेके आए। तो ये मन घड़ंत बात नहीं है।
ओके। हाँ जी। नहीं तो ये मार्क्सवादी इतिहासकार जो होते हैं, ये आ, इसको मनगढ़ंत कहते हैं क्या?
नहीं, वो तो कुछ कहते ही नहीं।
ओके, वो तो इसको छुपा के रखे हैं।
हाँ, तो ये इमेजिन करिए।
हम्म।
और मीनाक्षी टेम्पल सबको पता है, प्रधानमंत्री अभी गए थे।
हम्म। हाँ जी।
तो मीनाक्षी टेम्पल पर जब आक्रमण हुआ तो जो पुजारी थे उन्होंने क्या किया, जो लिंग था ना, मेन लिंग, उसके आगे एक और दीवार खड़ी कर दी, ताकि जो आक्रमण कर रहे हैं उनको ये पता नहीं चलेगा कि भाई पीछे लिंग है।
हम्म। हम्म।
तो दीवार खड़ी कर दी और उसके एक आग, आगे एक और लिंग लगा दिया।
अच्छा।
तो जो आक्रमण किया तो उन्होंने इसे जो ये लिंग है और उस लिंग पर उनके तलवार के निशान भी आपको मिलेंगे अभी भी।
अच्छा।
और जो रियल लिंग था उसको दीवार के पीछे
ओके।
छुपा दिया।
वो आ, फिर भी वो पूरा न, जब दूसरा लिंग था उसको भी तोड़ नहीं पाया अच्छे से?
नहीं, मतलब कि मतलब प्रहार किया तो तलवार के निशान आपको दिखेंगे। और जो मीनाक्षी की मूर्ति थी उसको गोपुरम गोपुरम में चढ़ा दिया।
जो जो ऊपर होता है। हम्म। वाह।
तो ये हम मतलब कि हमको अपने इतिहास से प्रेरणा लेनी चाहिए और हमको कोशिश करनी चाहिए कि जो हमारे पूर्वज थे उनकी तरह साहस दिखाएं, उनकी तरह कमिटमेंट दिखाएं अपनी सभ्यता संस्कृति के प्रति। देखिए ये जो लोग कर रहे थे इनको कोई इनाम नहीं मिल रहा था, ना कोई हिंदू राजा था कह रहा कह रहा है कि भाई आपको इतना सोना दूंगा, आपने ये काम किया है।
हाँ जी।
वो तो उनके तो नाम भी हम भूल गए। लेकिन इतने हजारों थे जिन्होंने हमारी सभ्यता को बचाए रखा उन कठिन परिस्थितियों।
अपनी श्रद्धा बचाने के लिए जैसे आराम से वो मुस्लिम में कन्वर्ट हो सकते थे, जैसे बाकी सारे देशों में हुआ ही है, पर उन्होंने अपना जो भी एक क्या कहे इसको, क्या बोल सकते हो कम है, क्योंकि श्रद्धा बोले जो भी बोले, आज के टाइम भी इतनी मिसिंग है।
बिल्कुल। बिल्कुल।
अगर सेम सिचुएशंस आती है, मुझे पता नहीं कि हम ये कर पाएंगे कि नहीं।
बिल्कुल नहीं। और मतलब कि एक ना आधा, it must be thousands.
Absolutely yes.
और मतलब कि कितना उन्होंने परिश्रम, कितना कितना संघर्ष, उनके घर गायब हो गए होंगे, वो पता नहीं कितने लोग वापस आए अपने घरों में जब वो मूर्ति से वो लेके गए। अच्छा, एक और बात मैं बताना चाहूंगी इसी सिलसिले में कि दक्षिण में जो मूर्तियों की पूजा होती थी ना, वो एक्चुअली मोस्टली ब्रॉन्ज की थी।
हम्म। ओके।
तो जब वहां पे अटैक होता था तो वो जो पुजारी थे और जो भक्त थे वो उन मूर्तियों को या तो जमीन में दफना देते थे।
हम्म।
तो क्या करते थे कि वो एक गड्ढा खोदते थे, उसकी तरफ उस you know सारी तरफ से लाइनिंग करते थे ताकि मूर्ति को कुछ नुकसान ना हो, और मूर्ति को उल्टा दफनाते थे, फेस डाउन।
हम्म। ओके।
और उस तरह से फिर उसको, और ये कहाँ छुपाते थे ये सिर्फ जो पुजारी और जो उनके हेल्पर्स थे उनको पता था। और क्या हुआ कि उन्होंने सोचा नहीं था कि इतना लंबा ये तुर्की राज चलेगा, तो जो जिन लोगों ने एक्चुअली छुपाए थे वो मर गए, बाकी लोगों को पता नहीं था।
हम्म। हम्म।
तो अब आप कहानियां सुनते ना कि एक किसान अपना खेती कर रहा था और जल उसको मूर्तियां मिली, तो वो पुरानी 700-800 साल पहले जो छुपाई गई थी वो मूर्तियां।
हम्म। वो कितने लोग का स्टोरी ऐसा सुना है कि उन्हें सपना आया कि मुझे निकालो, मैं इधर दफना हुआ बहुत टाइम से।
और ये कहानी नहीं है, ये मथुरा में वल्लभाचार्य वल्लभाचार्य झारखंड में भ्रमण कर रहे थे तो उनको आवाज आती है गोवर्धन कि भी मेरे को, मैं इस पहाड़ी में हूं, मेरे को आ, मतलब कि आजाद करो।
अच्छा। ओके।
तो वो वहां पे जाते हैं, वहां पे वो खुदाई करवाते हैं, उनको मूर्ति मिलती है और वो मूर्ति की फिर वो छोटा मंदिर बनाते हैं और फिर वो उस मूर्ति की कहानी बाद की हम बाद में करेंगे। और जैन्स का, महावीर जी का राजस्थान में सवाई माधोपुर में एक बहुत इम्पोर्टेंट जैन सेंटर है महावीर जी।
हम्म। ओके।
उसकी कहानी क्या है कि वो जो महावीर जी की मूर्ति है, इतनी अद्भुत सुंदर मूर्ति है, तो वो भी जैसे आपने कहा एक स्थान पे कहते हैं कि गाय हर रोज वहां पे दूध देती थी।
अच्छा, खुद से?
हाँ, ये लोगों का मान्य मानना था, क्योंकि उनको क्या पता कि भाई यहाँ पे मूर्ति है। तो जब उनको, मतलब ये कहानी है, अब ये कितनी सच है ये मुझे नहीं पता, लेकिन ये फैक्ट है कि वहां पे खुदाई की और ये महावीर जी की मूर्ति वहां से निकली।
हम्म। हम्म।
तो ये कहा, मतलब कि जो हमारी हमारा धर्म है ना, उसको अंडरग्राउंड अंडरग्राउंड कर दिया।
हम्म।
जैसे कि धर्म को दफना दिया, अगर मैं ऐसा कह सकती हूँ।
हाँ जी।
और मेरे को लगता है कि एक वजह आ, हमारा धर्म बच गया क्योंकि हर व्यक्ति अपने घर में भी पूजा कर सकता।
हम्म। हाँ जी।
कोई ज़रूरी नहीं है कि मंदिर ही जाके करो, आप मूर्ति अपने घर में भी रख सकते थे। तो ये जो हमारा कैरेक्टर था ना, मेरे को लगता है इसका भी एक रोल था हमारी संस्कृति को बचाने।
हम्म। क्योंकि हमारा 600 साल का आ, कह सकते हैं मुस्लिम राज रहा हमारे पूरे देश पे ऑलमोस्ट, तो उसके बाद में भी हम अगर इतने हेवीली हिंदू रहे मेजोरिटी में, आई थिंक 90% प्लस, वो तो आज हम अब भी अपने आप को 80% गिनने लगे क्योंकि ओवर द इयर्स डेमोग्राफी बदली है, पर वो टाइम पे भी अगर हम 90-95% थे, ये पूरा क्रेडिट जाता है हमारे पूर्वजों को।
हाँ। हाँ। बिल्कुल बिल्कुल, absolutely. So these are very important you know aspects of our history जो मुझे लगता है कि ये जो यंगर जनरेशन है uh, जो uh, जिस जिसमें हमारे से ज़्यादा जोश होगा और you know इनको ये सब पता होना चाहिए, क्योंकि जब आपको अपना अतीत ही नहीं पता तो आप भविष्य को कैसे सुधारें।
हम्म। हाँ जी। अम, तो अभी लेट्स कम टू अयोध्या थोड़ा सा, क्योंकि फिर हम जाएंगे GYANVAPI पे और काशी विश्वनाथ पे। अयोध्या के अंदर जो अभी प्राण प्रतिष्ठा हुई वो तो मेन मूर्ति थी, पर एक रामलला की भी प्रतिमा है। बहुत लोग कहते हैं कि ओरछा में एक मंदिर है, वहां पे जब ये पहले नष्ट हुआ, जब औरंगजेब ने तोड़ा ये मंदिर को, तब उधर से जो रामलला की प्रतिमा थी वो लेके भाग के ओरछा ले गए थे। इसकी कहानी क्या है?
एक्चुअली वो राम लल्ला की मूर्ति नहीं, वो है राजा राम, Ram as king.
ओके। okay।
तो उसकी कहानी विचित्र है। ओरछा के नरेश वो कृष्ण भक्त थे और उनकी पत्नी राम भक्त थी।
हम्म। ओके। हम्म।
तो राजा अपनी रानी को बोलते थे कि तुम्हारे भगवान तो प्रकट ही नहीं होते,
अच्छा।
हंसी मजाक में ये क्या। तो उनकी रानी ने कहा मैं अयोध्या जाऊंगी और मेरे को वहां पे भगवान के दर्शन करने हैं और भगवान मेरे सामने वहां पे प्रकट होंगे।
हम्म।
अब मध्यकाल में एक महिला अपने नेचुरली अपने प्रोटेक्शन के साथ, लेकिन ओरछा से अयोध्या, मतलब दैट आल्सो शोज कि कितनी कमिटमेंट हर जगह से।
भक्ति। हम्म।
तो वो अयोध्या पहुंचती हैं और अयोध्या में उनका राम से, राम जी प्रकट नहीं होते।
हम्म। ओके।
तो वो निराश हो जाती हैं और वो कहती हैं कि मैं अब ओरछा वापस नहीं जाऊंगी, अब मैं अपने प्राण यहीं पे त्याग दूंगी।
ओके।
तो वो सरयू नदी में प्रवेश करती हैं।
हम्म।
जब वो सरयू नदी में प्रवेश करती हैं तो उनका पैर किसी चीज से को छूता है और वो चीखती हैं।
ओके।
तो उनके जो साथी हैं वो एकदम आते हैं और देखते हैं क्या हुआ। तो वो रानी को बाहर निकालते हैं और देखते हैं कि उन वहां पे एक मूर्ति थी जिससे उनकी टक्कर हुई और वो मूर्ति को बाहर निकालते हैं और वो हैं राजा राम।
ओके।
तो वो मूर्ति वो अयोध्या से ओरछा लेके गई और ओरछा में रा, राजा राम का मंदिर है, अभी भी वहां पर पूजा होती है।
ओके। हम्म।
उस मूर्ति की ये खासियत है कि it is worship Ram as king, Ram as king के रूप में उनको लोग पूछते हैं।
Okay.
तो राम लल्ला नहीं है, क्योंकि हो सकता है क्योंकि एक कोई भी मंदिर में एक मूर्ति तो होती नहीं है,
हम्म। हाँ जी।
तो किस मंदिर की कब वो सरयू में पहुंची, कोई मंदिर से ही आई है ना, मंदिर से ही आई थी। कोई मंदिर खंडित हुआ हो या किसी ने फेंक दी बचाने के लिए, तो ये उस
तो उनका वो एक संकेत था कि राम प्रकट हो गए उनके सामने।
तो ले गई।
तो ये वो वाली स्टोरी से नहीं होता है जहाँ पे औरंगजेब ने तोड़ दिया था मंदिर और वो वाली मूर्ति नहीं है, ये अलग चीज है अपने आप में। हम्म।
ये तो पहले है ना, औरंगजेब से पहले है। अयोध्या में तो जो मंदिर टूटा वो बाबर ने तोड़ा, और बाबर वो सोलहवीं शताब्दी में।
हम्म। हम्म।
लेकिन जो एएसआई के एक्सकवेशंस हुए थे इलाहाबाद हाई कोर्ट के आदेश पे, वो एएसआई के एक्सकवेशंस ने ये दिखाया कि बारहवीं शताब्दी का जो मंदिर बाबर ने तोड़ा, उससे पहले दसवीं शताब्दी का उसी स्थान पर मंदिर था।
हम्म। हम्म।
अब वो दसवीं शताब्दी का मंदिर क्यों टूटा? हो सकता है कि बाबर से पहले भी तो वहां पे आक्रमण हुए थे ना, महमूद गजनवी के बेटे वगैरह, तो हो सक हमको ये पता नहीं कि वो मंदिर क्यों टूटा, लेकिन उस मंदिर के स्थान पर बारहवीं शताब्दी में मंदिर बना और उस मंदिर को सोलहवीं शताब्दी में बाबर ने तोड़ा।
हम्म। तो ये पहली बार वापस मंदिर नहीं बन रहा है।
ये दूसरी या तीसरी बार बन रहा होगा।
उस स्थान पर, उस स्थान पे तीसरी बार है।
हम्म। ओके।
मतलब इन द टेंथ सेंचुरी का मंदिर, फिर ट्वेल्थ का।
फिर ट्वेल्थ और आज ट्वेंटी फर्स्ट। और ऐसा ही कुछ आ, हमारे कृष्ण जन्मभूमि पे भी है, क्योंकि मैं उधर गया हूँ स्थान पे, बाजू में ईदगाह मस्जिद दिखती है, पर वो जो स्थान कहते कहते हैं जब हम पूरा घूमेंगे उसके अंदर, एक तो मंदिर जैसा नहीं बनाया है जहाँ पे जन्मभूमि कहते हैं वो।
हाँ। हाँ। बिल्कुल।
मुझे वो बड़ा अजीब फील आया कि वो वो एक स्पिरिचुअलिटी की फील होती है ना, वो नहीं आई उधर।
एक्चुअली नहीं, रियलिटी मैं आपको बताऊंगी।
एक्चुअल में रियलिटी क्या है?
I just take a few minutes.
Yes yes please.
Mathura पर कटरा केशव देव के स्थान से हमको पहला शिलालेख मिला जो ढाई हजार साल पहले का है।
ओके.
और वो शिलालेख बताता है कि यहाँ पर एक व्यक्ति है और यहाँ पे वो इमारत बना रहा है और इंस्क्रिप्शन खंडित है क्योंकि मथुरा में इतनी बार प्रहार हुआ तो कुछ पूरा बचा नहीं।
हम्म.
तो वो लिख, लेकिन जो खंडित शिलालेख है उस पे लिखा हुआ है, ये मैं जो वासुदेव देवताओं के देव के लिए बना रहा हूं।
ओके.
तो मथुरा पर हिंदूज का जो अधिकार है वो शिलालेखों से, ब्रिटिश पीरियड में कोर्ट केसेस से पूरा। ब्रिटिश पीरियड में बहुत सारे कोर्ट केसेस हुए इस स्थान पर जिनके न्यायाधीश अंग्रेज थे और हिंदू पार्टी या मंदिर पार्टी एक भी केस हारी नहीं, एक भी केस हारी नहीं।
हम्म. अच्छा।
और ब्रिटिश न्यायाधीश थे, तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितना मजबूत केस था।
केस होगा।
और हर बार जो न्यायाधीश थे वो ईदगाह पार्टी को बोलते थे कि भाई तुम बार बार क्यों आ रहे हो, तुम्हारा कोई केस नहीं है और तुम डॉक्यूमेंट्स को फर्जी करने की कोशिश कर रहे हो, क्योंकि कुछ डॉक्यूमेंट्स में उन्होंने कटरा केशव देव की जगह लिख लिख दिया काट के कटरा ईदगाह।
हम्म। अच्छा। ओके।
तो मतलब उन्होंने कोई कोशिश नहीं छोड़ी उस स्थान को लेने के लिए और ब्रिटिश कोर्ट्स ने कहा कि ये इस पर केवल मंदिर पार्टी का अधिकार है।
तो फिर आज वो ईदगाह मस्जिद क्यों है उधर?
नाउ द थिंग इज कि जब हम ईदगाह कटरा केशव देव की बात करते हैं तो हमको ये जानकारी होनी चाहिए that it means 13.37 acres. ये कटरा केशव देव का जो एरिया है वो 13.37 एकर्स है, ठीक है।
हम्म।
और आ, अंग्रेजों ने आ, इस इलाके को 13.37 की नीलामी की और बनारस के राजा पटनीमल एक बैंकर थे, उन्होंने ये खरीद लिया।
ओके।
तो अंग्रेज रिकॉर्ड्स में, जुडिशियल रिकॉर्ड्स, रेवेन्यू रिकॉर्ड्स में 13.37 एकर्स का ओनर राजा पटनीमल है।
हम्म।
राजा पटनीमल के बाद उनके उत्तराधिकारियों का नाम दर्ज होता है, लेकिन कटरा केशव देव कभी पार्टीशन नहीं हुआ। उनके पूर्व, उनके बच्चों के बीच में भी पार्टीशन नहीं हुआ। It was with one family.
हम्म।
ठीक है। अब क्या हुआ कि, अ, 1944 में, अ, पटनीमल के उत्तराधिकारियों ने जुगल किशोर बिरला को कहा कि ये पवित्र स्थान है, हमारे, अ, अ, पूर्वज ने इसको लिया था क्योंकि वो चाहते थे कि यहाँ पर एक विशाल कृष्ण मंदिर बनाए, लेकिन हमारी ये क्षमता नहीं है, हमारे पास इतने पैसे नहीं है और इस, अ, पवित्र भूमि के लिए हम आपसे कुछ लेंगे नहीं क्योंकि पवित्र भूमि है।
हम्म। ओके।
हमारी एक छोटी सी गुजारिश है, हमारा एक छोटा सा लोन है, अ, तेरह हजार एक, अ, तेरह हजार रुपए का हमारे पास एक लोन है, आप वो लोन हमारा चुका दीजिए। तो जुगल किशोर बिरला ने वो तेरह हजार का लोन उधार जो उन्होंने किसी से लिया था उसको चुका दिया और उन्होंने ट्रस्ट बनाया, Shri Krishna Janmasthan trust. Shri Krishna Janmasthan trust मतलब तेरह पॉइंट थ्री सेवन एकर्स।
37 एकर्स।
और ट्रस्ट की डीड में उसमें लिखा कि ट्रस्ट का एक ही उद्देश्य है कि यहाँ पर एक विशाल कृष्ण मंदिर बनेगा। और ट्रस्ट में, अ, बड़े-बड़े नाम थे जैसे मदन मोहन मालवीय एटसेट्रा।
हम्म। ओके।
अब क्या वजह है कि ट्रस्ट भी मंदिर नहीं बना सकता?
हम्म।
कुछ लोग मर गए या क्या हुआ, जुगल किशोर बिरला भी, उनका भी देहांत हो गया। तो अब 1968 में एक बहुत विचित्र बात होती है, एक नई संस्था सामने आती है, श्री कृष्ण सेवा संघ।
ओके।
और ये कृष्ण, श्री कृष्ण सेवा संघ, इसको तो जुगल किशोर बिरला ने नहीं कहा था ना कि आप मंदिर बनाइए, वो तो श्री कृष्ण जन्मभूमि ट्रस्ट था।
हम्म।
तो ये श्री कृष्ण सेवा संघ सडनली सामने आती है और मुस्लिम पार्टी को कटरा केशव देव में से 3 एकड़ जमीन दे देती।
पर उनका हक क्या था उसमें?
तो उनका कोई हक नहीं था। और अगर मैं आपका घर बेचूं तो मेरे पास कोई कागज नहीं है, तो मैं आपका घर कैसे बेच सकती हूँ, ठीक है ना।
हाँ।
लेकिन ऐसा हुआ और जो ईदगाह अब है,
हम्म।
लोगों का कहना है वो जो 1968 में उनको 3 एकड़ जमीन मिली उसके ऊपर है, ठीक है, और मंदिर बाकी 10 एकड़ पे है।
अब लेकिन जैसे आपने कहा, अगर आप मथुरा जाएं तो आप देखते हैं कि भाई ऐसे गुफा बनाई है, ऐसे ऐसे इधर उधर करके आपको ले जाते हैं उस जगह। लेकिन मथुरा के जो सब लोग हैं जिनको मैं मिली, वो जानकारी सब में कॉमन है, कोई रहस्य की बात नहीं है।
हम्म।
वो कहते हैं कि ये गुफा जो है ये आर्टिफिशियल गुफा है और जो रियल कंस का कारागृह है, प्रिजन, जहाँ पे माना जाता है कि कृष्ण का जन्म हुआ, वो ईदगाह के नीचे है।
हाँ। अच्छा, ये तो बहुत बड़ा चीज, क्योंकि हम उधर कोई डिस्प्यूट मैं देखा ही नहीं वो लेवल पे, क्योंकि राम जन्मभूमि तो तोड़ा गया था और वो बहुत बड़ा एक कंट्रोवर्सी और अपने आप में एक मूवमेंट थी, बट ये तो इतना शांति से चलते आ रहा है, अपने आप में एक टूरिस्ट स्पॉट है, लोग
नहीं, लेकिन शांति से क्यों चल रहा है? मेरे हिसाब से शांति से इसलिए चल रहा है क्योंकि जिसने समझौता किया वो तो हिंदू सरकार थी ना,
हम्म।
चाहे यूपी सरकार या केंद्र सरकार, दोनों सरकारों को तो हम हिंदू सरकार कह सकते हैं ना,
इंडियन बोल सकते हैं, हिंदू तो पता नहीं।
इंडियन, करेक्ट।
हम्म।
तो और जब मैं मथुरा गई, ऑर्डिनरी मुस्लिम्स को पता था 1968 में ये हुआ है, और मुझे, मैं अपने आप को सोचती हूँ कि बहुत मैं शिक्षित थी, मुझे नहीं पता था तब तक। तो अब जो,
बहुत शॉकिंग है ये।
अब जो मुद्दा है
हम्म।
ये है कि अगर ये मस्जिद 1968 के बाद बनी है तो इसका मतलब है 1968 तो वो पूरा परिसर कटरा केशव देवी था।
हम्म।
तो 1947 में उसका क्या चरित्र था?
तो पहले से हिंदू टेम्पल का ही होगा या हिंदू रिलीजियस था।
ठीक है,
हाँ,
वो हिंदुस्तान है ना,
तो प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट में ये पास ऑन हो सकता है।
तो ये प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट के अंडर ये नहीं प्रोटेक्टेड,
हम्म।
क्योंकि आप ये दिखा नहीं सकते कि ये 1947 से पहले का बना हुआ है।
In fact places of worship act में तो ये है कि 1947 के बाद आप रिलीजियस कन्वर्जन भी नहीं कर सकते ऑफ द प्लेस, तो वो तो 1968 में हो गया।
वही तो, सो द पॉइंट इज, देखिए अब ये चेतना, जब समाज में चेतना
अवेयरनेस
होती है तब चमत्कार हो सकते हैं।
हम्म।
अभी तक तो कहना नहीं चाहिए, लेकिन आ, काफी हम लोग, जिनमें मैं अपने आप को भी शामिल करती हूँ, सोए हुए थे।
हम्म।
तो लेकिन अब जब हमारा इतिहास हमारे सामने पन्ने खोल रहे हैं, तब हमको एक्चुअली you know विश्वास भी हो रहा है, हिम्मत भी हो रही है, आश्चर्य भी हो रहा है, दुख भी हो रहा है, you know.
रियलाइजेशन
So this is one very important. देखिए, पहले जब अयोध्या मूवमेंट शुरू हुई तब वीएचपी के बहुत लोगों ने कहा था कि भाई आप हमको तीन मंदिर दे दीजिए, ठीक है, हम बाकी
हाँ। ऐसे आज भी वही बोलते रहते हैं वैसे तो।
अब कौन मानेगा ये तो वो अलग बात है, लेकिन उस टाइम हम सोचते कि भाई तीन भी मिलना मुश्किल है तो तीन तो दे दो, बाकी हम अपना इतिहास, मतलब जो आपने हमारे ऊपर अत्याचार, वो हम भूल नहीं सकते, लेकिन हमको कोई चारा नहीं है, तो हम तीन दे दो।
अब तो नहीं मानेंगे कोई। हम्म। एक ही अब भी मिला है।
अब मतलब कि ये हमको सबक सीखना है कि भाई काल अपना समय लेता है, ठीक है। और हम, मैंने जब पहली पुस्तक लिखी अयोध्या पर दस बारह साल पहले, तो मेरे को कोई आ, प्रकाश प्रकाशन करने के लिए कोई नहीं मिल रहा था, और मेरे को मेरे को किसी ने अब कुछ जब ये प्रधानमंत्री उद्घाटन कर रहे थे तो मेरे को किसी ने कहा कि भाई दस साल पहले जब तुम्हारी पुस्तक आई थी तब तुमने सोचा था कि तुम्हारे जीवन में, मैंने कहा मैंने तो ये नहीं सोचा था कि मेरी पुस्तक छप जाएगी, <laughs> मंदिर तो बात की बात है।
और अब तो पीछे पड़ गए होंगे। हम्म।
तो देखिए मतलब कि समय बड़ा बलवान है।
ट्रूली एक सिविलाइजेशनल ट्रांसफॉर्मेशन में है हम अभी।
बिल्कुल बिल्कुल। So you know it is अब now to finish the story on Mathura.
हाँ जी।
अब 1940 1968, अब ये सामने आएगा, आना पड़ेगा किसने समझौता किया।
हम्म।
1968 में कौन सी पार्टीज थी जिन्होंने ये समझौता किया, क्या उनको बदले में उनको मिला? क्योंकि अगर आप मंदिर पार्टी का तीन एकड़ मस्जिद पार्टी को दे रहे हैं तो आप मुफ्त में तो नहीं दे रहे।
पर तीन एकड़ दिया भी चलो समझ में आया तो वो वही वाला स्थान क्यों दे दिया जहाँ पे जन्मभूमि है?
अरे भाई, प्रॉब्लम तो ये है कि भारत में, मुझे ये बताइए, भारत में जमीन की तो कभी नहीं थी, कभी, तो फिर हर बार क्यों होता है कि मस्जिद मंदिर के ऊपर ही बनती है?
कभी नहीं। <laughs> Yes yes absolutely
नहीं, it's a very serious question. तो अब जैसे आपने कहा कि भाई मस्जिद तो मथुरा में कहीं और भी बन सकती थी, उसी जगह पर। और आ, मेरे को इतने लोग मिले मथुरा में, वो कहते हैं मैम कार जो कृष्ण कृष्ण वो कंस का जो प्रिजन था वो मस्जिद के नीचे है, ये इन्होंने आर्टिफिशियल बनाया। अब जब ये तो हो सकता है, क्यों नहीं हो सकता, जब आपने तीन एकड़ दिए और सरकार जिसने भी समझौता किया उसको भी तो कुछ मिला होगा ना,
हम्म।
तो ये सब तो हमको अब पता करना है ना, it has to come before us.
कि तब की सरकारें अपने हिंदू कैरेक्टर से दूर भाग रही थी।
अब देखो क्यों था ये हम कह नहीं सकते।
हाँ जी।
We have to, but we have to find the correct answers.
और अब हमारे हाथ में क्या है उसके ऊपर चलना चाहिए।
अगर केंद्र में सरकार minority गवर्नमेंट बन गई थी और उसको कुछ और ग्रुप्स का समर्थन चाहिए था सरकार में रहने के लिए, तो कौन से ग्रुप से उन्हें सहायता ली और उन ग्रुप्स को बदले में क्या दिया?
हम्म। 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 Absolutely.
So these are things I can only say कि we are living in very interesting times, कि ये हमारे सामने, मतलब कि देखिए मथुरा का खुल गया है, काशी में तो, अ, एएसआई ने दिखा दिया भाई मंदिर पूजा वहां पे होती रहती थी।
Yes. पूजा करने का परमिशन भी मिल चुका है।
हाँ, नहीं, नाइनटीन नाइंटी थ्री तक परमिशन मतलब कि था ना।
वो विष्णु हाँ करते तो थे ही।
हाँ, so now if we have, uh, finished, uh, then is any,
Mathura. हाँ जी, प्लीज़ चलते हैं GYANVAPI पे, क्योंकि हाँ। सबसे ज़्यादा आई थिंक लोग अभी तक वही वेट कर रहे होंगे जो main.
अरे I am so sorry,
No no no, मेरा अनुमान है ऑब्वियसली, uh, uh, क्योंकि ये बहुत हॉट टॉपिक है अभी, तो एक नेचुरल इंक्लिनेशन आ जाता है। पर मुझे ऐसा लगता है कि सबसे ज़्यादा जो स्टोरीज है ना इंटरेस्टिंग, मेरे पास जो पॉइंटर्स भी है और आपके पास भी जो स्टोरीज है वो काशी में बहुत सारी है।
uh, let me start.
हम्म, जो मेन हमारे बिंदु माधव और लाट भैरव, मैं तो बहुत एक्साइटेड हूँ उसको सुनने।
हाँ, एक्चुअली, uh, क्या है कि पिछले हजार वर्ष का इतिहास हमारे मस्तिष्क पर इतना हावी हुआ है कि हम भूल रहे हैं कि काशी एक वैदिक समय से हमारे को उसका सबूत मिल रहा है,
हाँ जी। हाँ जी। सबसे पहली शहर थी ये।
ठीक है। और क्या है, एएसआई ने, आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने, अ, नाइनटीन सिक्सटीज़ में जब पहले एक्सकवेशंस किए तो उनको, अ, जो, जो मिला वहाँ पे खुदाई में मिला, वो वैदिक यज्ञ के जो कुछ इंस्ट्रूमेंट्स हैं जिन जो यज्ञ में इस्तेमाल किए जाते हैं वो मिले। तो और उसके बाद उनको वहाँ पे वैदिक कॉलेजेस थे, वैदिक स्कूल्स थे, और हर स्कूल अप वेद का कोई विशेष अंग पढ़ाता था। तो उन वैदिक स्कूल्स की सील्स मिली हैं, सील्स मिली हैं कि भाई ये हम इस कॉलेज के हैं, टेराकोटा की। मतलब इतने सारे, अ, ये भारत कला भवन है, वहाँ पे कम से कम 400 सील्स हैं उनके पास जो खुदाई में मिली, अ, जिसमें महेश्वर का नाम है, अ,
हम्म।
यू नो जैसे कृष्ण की पादुकाज।
Okay.
So it is so interesting. और वो मुझे लगता है एज अ हिस्टोरियन कि वो हमारे ना कॉन्शियसनेस में पीछे चला गया।
हम्म।
हमारे लिए इतिहास काशी का तभी शुरू होता है जब आक्रमण शुरू होते हैं महमूद गजनवी के टाइम से।
ओके।
और वो स्वाभाविक है क्योंकि उसने उस पवित्र शहर को तहस नहस कर दिया। काशी में कोई पुरानी मंदिर नहीं बचा था 18वीं शताब्दी तक जब मराठास वहां पे प्रवेश किया। तो आप इमेजिन करिए, जे एक पूरा इतना इंपॉर्टेंट सेक्रेड सिटी थी, अगर उसका कोई मंदिर कुछ नहीं बचा तो हमारे दिमाग में उसका कितना प्रभाव होगा। तो हम भूल गए हैं कि भाई ऋषि वहां पे रहते थे, वो यज्ञ करते थे, वहां पे वैदिक स्कूल्स होते थे, लेकिन हमको, क्योंकि हम हम अपना इतिहास को केवल तुर्की आक्रमण से नहीं शुरू करेंगे, जब हम अपना इतिहास वापस अपनाएंगे तो हम वहां से अपनाएंगे, इजंट इट?
हम्म। एब्सोल्युटली।
तो but to come to your question, पहला अटैक महमूद गजनवी के uh, बेटे और दूसरा उनके भांजे ने किया।
हम्म।
तो ये जो ये पहले अटैक्स थे, तो ये अटैक्स बहुत थोड़े समय के लिए थे क्योंकि उनको डर था कि भाई ये लोग हमारे खिलाफ ना उठ जाएं,
हम्म। हम्म।
क्योंकि उनको पता नहीं था ना, बस आ गए। तो थोड़े घंटे के लिए आए और जितना तोड़ सकते थे तोड़ के चले गए। सबसे पहला इंपॉर्टेंट अटैक काशी पर कुतुबुद्दीन ऐबक ने किया।
ओके।
जैसे मैंने आपको बताया कि पर्शियन इतिहासकार लिखते हैं हजार मंदिर तोड़े
सिर्फ एक एक पर्सन ने?
एक पर्सन ने। वो अकेला थो, थोड़ी था, सेना लेके आता था।
वाह। हाँ, उन, उसकी लीडरशिप में।
बट हाँ, बट इमेजिन करिए, इसका मतलब है छप्पे छप्पे पर मंदिर थे, ठीक है।
हाँ जी।
और कुतुबुद्दीन ऐबक ने, he is the first person जिन्होंने पहला विश्वनाथ मंदिर तोड़ा,
और ये पहला विश्वनाथ मंदिर वही स्थान पे था?
जहां पे उन्होंने तोड़ा। और उसके थोड़े वर्ष बाद इल्तुतमिश की बेटी रजिया दिल्ली के गद्दी पे बैठी। वो चार साल उन्होंने राज किया और उन चार सालों में एक के बाद एक बगावतें अपने अमीरों की, मतलब बहुत कठिनाई थी। लेकिन उन चार सालों में उन्होंने समय निकाल लिया कि जो विश्वनाथ मंदिर ऐबक ने तोड़ा है वहां पे जाके जल्दी से मस्जिद बना।
अच्छा, मस्जिद बना दी है फटाफट।
और वो मस्जिद अभी भी आप जाएंगे तो आपको वहां पे मिलेगी, उसका नाम है रजिया मॉस्क। तो इसका मतलब है जो पहला स्थान था विश्वनाथ मंदिर का, वो हम खो गए, वो हमको वापस नहीं मिला। ठीक है, because that is occupied by the mosque, और जो मॉस्क अभी भी है। उसके बाद before I continue the story, because you know chronology dates का मेरे को ख्याल रखना है, तो आपने मुझे बोला बिंदु माधव और uh, लाट भैरव, तो मैं पहले uh, बिंदु माधव का करती हूँ।
लाट भैरव। हम्म। हाँ जी, प्लीज।
तो बिंदु माधव जैसे नाम से विष्णु का मंदिर था, और ये जो विष्-, बिंदु माधव मंदिर है इसको भी बहुत बार तोड़ा गया, क्योंकि ये कहानी है।
हम्म। ओके।
कहानी ये है कि वो तोड़ते जाएंगे और भक्त बन, बनाते जाएंगे। कभी भी भक्तों ने ये नहीं कहा कि भी आपने तोड़ दिया तो हम घर बैठे हैं, हम भी बनाते जाएंगे, आपको तोड़ना है तोड़ते जाइए। लेकिन जब हम बनाते जाएंगे तो हम विशाल मंदिर तो नहीं बना सकते ना, क्योंकि ना हमारे पास धन संपत्ति ना राजनीतिक बल, तो छोटे छोटे बनाएंगे लेकिन नाम वही रखेंगे।
हाँ।
तो जो बिंदु माधव मंदिर था वो बहुत बार टूटा और लास्ट बार उसको बनाया राजा मानसिंह ने।
ओके।
तो राजा मानसिंह के बारे में हम सब जानते हैं, वो बड़े राजपूत नेता थे अकबर के दरबार में, और उनका अकबर से रिश्ता भी था क्योंकि उनकी बहन की शादी अकबर से हुई थी।
हम्म।
तो मानसिंह ने बिंदु माधव मंदिर बनाया और उस मंदिर के बारे में बहुत से विदेशी जब जो भारत आए वो उन्होंने उसको देखा, उसके बारे में लिखा। तो वो हमारे पास उनकी लेख भी हैं कि भाई कैसा लगता था, कितना था, क्या था, ठीक है। और ये बिंदु माधव मंदिर फिर औरंगजेब ने तोड़ा।
तो जब हम बिंदु माधव का बात करेंगे तो और मानसिंह से पहले कितनी बार टूटा, उसके बाद मानसिंह ने बनाया और फिर वो औरंगजेब ने तोड़ा, और औरंगजेब ने वो स्थान मंदिर का ले लिया जो मानसिंह का था और मस्जिद बनाई। अब हैरा, मतलब ये कहानी बहुत दर्द भरी कहानी है। अगर आप काशी जाएं तो आप लोगों को कहें भाई मेरे को बिंदु माधव मंदिर ले जाओ, ठीक है, तो आपको वो ले जाएंगे। कहाँ ले जाएंगे? औरंगजेब की जो मस्जिद है उसके पीछे छोटी गली है, उसमें आपको पहली मंजिल चढ़नी पड़ेगी और वहां पे एक छोटा कमरा है और वहां पे बिंदु माधव की पूजा, पूजा हो रही।
हम्म। हम्म। एक छोटी सी प्रतिमा है। प्रतिमा है उधर?
हाँ, आप इमेजिन करिए इतना विशाल मंदिर था, अब ये छोटा जैसे कोठड़ी की तरह, लेकिन जो पूजा वहां पे करते थे वो पूजा उन्होंने नहीं छोड़ी।
ओके।
अब एक इतिहासकार के नाते मेरे को समझ नहीं आता कि मैं इस सभ्यता को क्या नाम दूं। मतलब वो स्थान छोड़ देते हैं लेकिन देवता को नहीं छोड़ते,
हम्म।
और बड़े मंदिर उन बना नहीं सकते, छोटे छोटे कहीं भी मिलता। आप इमेजिन करिए, अभी आ, कुछ समय पहले मैं एक पुस्तक पढ़ रही थी और उसमें आ, उन्होंने लिखा है कि जो खंडित मंदिर होते थे ना, भाई वो जो मलबा वगैरह ले जाते तो नहीं थे ना, तोड़ दिया वहां पे छोड़ दिया, तो लोग उस खंडित मलबे में से भी पीसेस निकाल के छोटा बनाते थे।
हम्म। हम्म। अच्छा।
हाँ, अब 18वीं शताब्दी से पहले का हमारे पास काशी में कोई मंदिर नहीं, लेकिन तो हमको पता ही नहीं कि मंदिर कैसे थे काशी में 18वीं शताब्दी से पहले, उनका क्या रूप था, क्या रेखा थी, हमको नहीं पता
ओके।
क्योंकि कोई बचा नहीं। लेकिन 18वीं शताब्दी में एक बहुत विचित्र मंदिर बनता है।
हम्म।
वो क्या मंदिर है? वो एक मंदिर के जो टूटे टूटे पीसेस थे ना, उसको जोड़ के मंदिर बनाया और उसमें जो खंडित मूर्तियां वो सब लगा दी, क्योंकि हम, हम, हम मंदिर तो बने।
ओके। हम्म।
तो इस हद तक हमारे हमने नमन किया, नमन किया अपने इतिहास को, अपने पूर्वजों को, अपने भगवानों को।
अपनी सभ्यता को, हम्म। और चलते रहे, आगे बढ़ाते रहे ये चीज को।
So you know it is called Kardameshwar temple.
Okay.
अगर आप उसको वहां पे जाएं <clears throat> तो आपको दिखेगा कि खंडित मूर्तियां भी लगाई हुई हैं। भाई एकदम नई मूर्तियां कैसे बनाएं, और वो भी तो हमारे मंदिर के हिस्से थी ना।
हम्म। हम्म।
तो वो सारी खंडित पीसेस के आधार पर एक मंदिर बनाए। तो मतलब कि कितने, मैं ये कह सकती हूँ, श्रद्धा देती हूँ उनको कि वो लोग साधारण लोग नहीं थे।
एब्सोल्युटली।
हम बौने बन गए लेकिन वो जायंट्स थे। ठीक है, तो अगर हम उन, उनको याद करें, उनकी कुर्बानियां याद करें, उनके प्रयत्न याद करें, हो सकता है हम भी कभी उन जैसे बन जाएं।
होपफुली बहुत काम बाकी है।
और मतलब कि सिर्फ हम प्रेरणा तो ले सकते हैं। तो ये हुआ बिंदु माधव का। अब लाट भैरव, आ, तो लाट भैरव के पहले मेरे को थोड़ा सा GYANVAPI पे आना पड़ेगा, क्योंकि लाट भैरव उससे कनेक्टेड है।
हाँ जी। ओके। हम्म।
आ, तो मैंने आपको बताया कि पहला विश्वनाथ मंदिर रॉस, तो उसके बाद आ, जो विश्वनाथ थे, आ, एक और मंदिर के जग की में उनको वहां पे रखा, शिफ्ट किया, ठीक है।
रजिया मॉस्क शिफ्ट किया गया। हम्म।
तो अविमुक्तेश्वर मंदिर, तो लेकिन वो भी मंदिर टूट गया, तोड़ा गया।
हम्म।
तो
उधर भी मस्जिद बनाती क्या?
ये मैं बताऊंगी, तो वो मंदिर टूटा, टूट गया।
हाँ।
तो अब इनको कहाँ रखें?
हाँ।
तो ये it is a very troubled history, but I will tell you what I can speak on the basis of authority.
Okay.
अब क्या है कि, और ये जो आ, आ, रजिया मॉस्क और औरंगजेब मॉस्क के बीच में ज़्यादा जगह नहीं है, फासला नहीं है, क्योंकि पास पास ही बनाना है ना।
हम्म।
तो क्या हुआ कि आ, जेम्स प्रिंसेप, वो उन्होंने एक पुस्तक लिखी, वो वहाँ पे कलेक्टर थे, आ, बनारस इलस्ट्रेटेड।
हम्म।
तो जेम्स प्रिंसेप को बहुत क्यूरियोसिटी थी, तो उन्होंने आ, काशी के मंदिर जो खुद अपना देखा और लोगों से बात की, मैप बनाया
हम्म।
कि भी इसका फाउंडेशन क्या था और मंदिर का कौन से कौन से मंडप थे और जो औरंगजेब ने बनाया उतना कितना हिस्सा उसने इसका लिया।
हम्म।
तो क्या हुआ कि 1906, 1906 में एक व्यक्ति दीन मोहम्मद, अब दीन मोहम्मद के बारे में तो मैंने उससे पहले कभी कुछ सुना नहीं था।
हम्म। ओके।
अब 1906 में ये दीन मोहम्मद केस फाइल करते हैं एक व्यक्ति के खिलाफ Secretary of state for India,
hmm, okay.
Secretary of state for India के खिलाफ एक केस फाइल करते हैं वाराणसी डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में, और वो कहते हैं कि ये जो GYANVAPI परिसर है
हम्म। हम्म।
इस पर, इस ये पूरा इलाका वक्फ लैंड है और यहाँ पर मैं मानता हूँ कि हिंदूज आते हैं, लेकिन ये हमारी गलती है कि हमने इनको कभी कोशिश नहीं की रोकने की, और इस परिसर के बाहर एकदम उन्होंने मंदिर भी बनाया है और मूर्ति भी स्थापित की है, लेकिन उसमें भी हमारी गलती है कि हमने इनको रोका नहीं।
ओके। रोकने के लिए। हम्म। ओके।
तब वो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट को बोलते हैं कि यू नो हम पूरा यहाँ पे तो पूरा आके आ, मस्जिद के अंदर और जो ओपन स्पेस है वहाँ पे हम नमाज पढ़ते हैं, और अब आपकी पुलिस कह रही है कि मस्जिद के अंदर पढ़ो नमाज और उसके आगे पीछे तुम नहीं आ सकते।
हम्म।
आगे पीछे वो कह रहे हैं हिंदूज आते हैं।
हम्म।
तो वो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट को कहता है कि ये आपकी पुलिस गलत कर रही है और हम तो कब से यहाँ पे नमाज पढ़ रहे हैं।
या।
तो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट कड़ा जवाब लिखते हैं उनको और कहते हैं कि हिंदुओं का अधिकार तुम्हारे से पहले था
हम्म।
और औरंगजेब ने यहाँ पर मस्जिद इसलिए बनाई क्योंकि वो हिंदू धर्म से नफरत करते, ठीक है, और ये जो ज़मीन है ये कभी वक्फ नहीं थी। और जैसे डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर ने कहा है कि आप मस्जिद के अंदर ही नमाज पढ़िए, उसके आर पार इधर उधर ऊपर नीचे नहीं पढ़िए, ठीक है।
हम्म। हम्म।
तो ये ये केस है GYANVAPI का। इस सिलसिले में आ, कोर्ट ने काशी के पंद्रह दिग्गज निवासियों को बुलाया गवाही देने के लिए।
ओके।
तो पंद्रह दिग्गज जो बुलाया उनमें एक थे प्रसिद्ध इतिहासकार ए एस अल्तिकर।
ओके।
और अल्तिकर ने, ये तो 1936 में उन्होंने गवाही दी, 1937 में उन्होंने पुस्तक लिखी history of Banaras, which is very very important.
हम्म।
अब जो पंद्रह गवाही लोगों ने गवाही दी, उनकी गवाही मुस्लिम पक्ष ने कभी नहीं चैलेंज की।
हम्म। ओके।
और जो गवाही हैं वो कहते हैं कि हम तो 20 साल 30 साल से जाते हैं
हम्म।
पूजा करना।
वहां पे हमारे को कोई रोक टोक नहीं है।
हाँ।
कौन सी जगह है?
GYANVAPI मस्जिद।
हाँ, उस परिसर में हम जाते हैं।
हम्म। उसमें कोई गणेश की मूर्ति है वहां पे भी। हाँ।
सुनो, तो वो कहते हैं कि हम कब से जा रहे हैं, हमारे को कोई रोक टोक नहीं है।
हाँ। हाँ।
और तीन बजे के करीब मंदिर में प्रवेश करना शुरू करते हैं लोग और रात के बारह बजे तक आते हैं।
हाँ। अच्छा, इतना।
मतलब और कहते हैं कि जैसे कि शिवरात्रि वगैरह के समय डिस्ट्रिक्ट प्रशासन को यू नो प्रोविजंस करने पड़ते हैं क्योंकि इतने लोग इकट्ठे हो जाते हैं, तो फिर वो पचास के लॉट में या सौ के लॉट में लोगों को अंदर जाने देते हैं। तो आप इमेजिन करिए, it was such a functioning thing.
हम्म।
और तो वो जो गवाह हैं वो बोलते हैं कि आ, हम जाते हैं तो आ, हम वहां पर प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष देवी देवताओं की पूजा करते हैं।
हम्म।
तो प्रत्यक्ष है कि वो जो हमको दिख रहे हैं, अप्रत्यक्ष है जिनको हटाया गया वहां से, जो खंडित हो गए, गायब हो गए।
हम्म। हम्म।
और मतलब इन, मतलब लोगों को पता था यहाँ पे ये भगवान है, यहाँ पे ये भगवान है, यहाँ पे ये। और कुछ स्थानों पर हम चावल चढ़ा, क्योंकि वहां पे जो देव देवताओं थे उनको हम उनकी पूजा नहीं करते, तो उनके प्रति श्रद्धा हम इस तरह प्रकट करते हैं कि उन स्थानों पे बस हम चावल फेंक।
अच्छा। हम्म।
तो वहां पर वो कहते हैं कि पीपल के पेड़ के नीचे कुछ मूर्तियां हैं, कुछ मूर्तियां अलग इलाकों से आई हैं।
हम्म। हम्म।
मतलब it is so astonishing, it is absolutely amazing these testimonies of these fifteen गवाह। तो ये बताता है कि उस परिसर, अब ये मैं अल्तेकर की बात की तो अली अल्तेकर ने वो अपनी पुस्तक लिखी हिस्ट्री ऑफ बनारस। अब अल्तेकर लिखते हैं कि ये जो औरंगजेब, हमको पता है ना कि भी औरंगजेब ने वहां पर, लेकिन वो कहते हैं, वो एक तो बहुत अच्छी जानकारी देते हैं। वो कहते हैं कि यहाँ पर तेरहवीं चौदहवीं शताब्दी का एक मंदिर था,
ओके।
ठीक है। और जब राजा टोडरमल और नारायण भट्ट ने अकबर के समय सोचा कि हम दोबारा GYANVAPI मंदिर बनाएंगे, तब उन्होंने कहा कि मंदिर का स्थान हमेशा पवित्र होता है, मंदिर के स्थान को हम नहीं छोड़ सकते, तो हम अपना मंदिर उसी स्थान पर बनाएंगे जहाँ पे ये पुराना मंदिर था जो सिकंदर लोधी ने तोड़ा।
हम्म। हम्म। ओके। हम्म।
तो अल्तेकर कहते हैं कि नारायण भट्ट और टोडरमल ने अकबर के समय दसवीं बारहवीं शताब्दी का जो मंदिर था जो सिकंदर लोधी ने तोड़ा था, उसके ऊपर ये मंदिर बना।
हम्म।
और जो ये टोडरमल और नारायण भट्ट ने ये मंदिर बनाया, इसको औरंगजेब ने तोड़ा। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट बात अल्तेकर लिखते हैं। जैसे हमने अयोध्या में देखा दसवीं शताब्दी का, इसका मतलब है कि जहां हिंदू स्थान कैप्चर कर सकते हैं वो उस स्थान पर ही मंदिर बनाते हैं।
हम्म। हम्म।
तो जैसे कि अयोध्या में दसवीं शताब्दी का, यहाँ पे बारहवीं तेरहवीं शताब्दी का जो चौदहवीं शताब्दी में सिकंदर लोधी ने तोड़ा, और टोडरमल और नारायण भट्ट बोलते हैं कि इन स्थानों पर लाखों लोगों ने अपना सिर झुकाया है, अपनी श्रद्धा, तो हम उन उनकी भावनाओं को वो नहीं आ, उसका उसको हमको ऑनर करना है, उसको इज्जत करनी है, तो उसके स्थान पर उन्होंने मंदिर बनाए अकबर के टाइम पे, जो औरंगजेब के टाइम पर टूटा।
हम्म। हम्म।
Now I have to take a step backward because you talked about Lat Bhairav.
हाँ जी।
तो अब हमने देख लिया कि औरंगजेब का मस्जिद बन गई है,
हम्म।
that is the GYANVAPI.
Okay.
ठीक है। अब क्या है कि अहिल्याबाई ने भी बाद में अपना मंदिर बनाया बिल्कुल नजदीक, क्योंकि वो जितना नजदीक बना सकते हैं वो बनाएंगे।
तो वही अपना जो आज का काशी विश्वनाथ है।
हाँ, तो लेकिन क्या है कि अब हम डिस्कस कर रहे हैं औरंगजेब का GYANVAPI.
ओके।
तो औरंगजेब का GYANVAPI हमारे पास फरमान है, 1669 में उसका ऑर्डर है कि इसको बनाना है। अब उसके बाद हमको पता है कि अंग्रेजी शासन आ जाता है।
हम्म।
तो ये जो 1809 का वॉर ऑफ लाट, लाट भैरव, लाट भैरव का युद्ध इसको इतिहास में माना जाता है। तो इस लाट भैरव युद्ध ये 1809 में हुआ।
ओके।
और ये जो युद्ध हुआ ये ऑब्वियसली मुस्लिम्स एंड हिंदूज के बीच में हुआ, लेकिन ये केवल तीन दिन चला।
हम्म। ओके।
हाँ, बट उस तीन दिन में इतना गहरा युद्ध हुआ कि जो हिंदू पार्टी है गोसाई, उन्होंने एक्चुअली कहते हैं कि GYANVAPI को जला भी दिया, आग लगा दी। इतना युद्ध हुआ, इतना युद्ध हुआ, फिर गाय का इन्होंने दूसरी पार्टी ने गाय का वध किया, लाट के ऊपर फेंक दिया, लाट को तोड़ दिया। तो लाट बहुत बड़ा था, तो इस 1809 के युद्ध में उसको तोड़ा, उसके ऊपर गाय का खून वगैरह जो भी किया, और फिर लाट बहुत छोटी हो गई। और क्योंकि वो टू, टूटी टूट गई ना जब उन्होंने ज़मीन पे फेंका, फिर अंग्रेज़ जो डिस्ट्रिक्ट कमिश्नर था उसने उसके ऊपर एक सिल्वर फॉइल या क्या है उससे कवर किया है, तो अब आप देखेंगे तो वो है। अब ये 1809 में जो हुआ तो ऑलमोस्ट GYANVAPI वाज बर्न्ड। तो जो आ, वो अंग्रेज कमिश्नर थे या जो भी थे, कलेक्टर कमिश्नर वॉटसन, तो वॉटसन के जो पत्र हैं वो हमारे पास मौजूद हैं।
हम्म।
वॉटसन ने कहा कि यहाँ पर ये इतना संघर्ष होता है क्योंकि हिंदूज की पवित्र स्थान पर औरंगजेब ने मस्जिद बनाई
हम्म।
और मुस्लिम्स को इस जगह पर केवल एक वजह से लगाव है क्योंकि it represents humiliation of Hindus, इसीलिए इनको इस स्थान पर लगाव है, अदरवाइज उनको इस जगह से कोई लेना देना नहीं, क्योंकि इस जगह पर हिंदू समाज को, हिंदू धर्म को, सभ्यता को वो सोचते हैं कि हार मिली, इसलिए उनके लिए ये स्थान पवित्र है, मतलब इंपॉर्टेंट है। तो वॉटसन कहते हैं कि यहाँ पे तो जगह झगड़े होते रहेंगे, तो मेरा ये सुझाव है कि ये जो परिसर है ये आप हिंदू पार्टी को दे दीजिए और मुस्लिम्स को यहाँ से एक्सक्लूड कर दीजिए।
हम्म। हम्म।
लेकिन जो दूसरे ऑफिशियल्स थे आ, उन्होंने वॉटसन की आ, राय को नहीं स्वीकार किया और दोनों ग्रुप्स को कहा कि अब आप आ, अमन से रहिए और अपनी, हाँ, तो ये कहानी
समझौता। ओके। और फिर बाद में ये जो काशी विश्वनाथ आज की है वो सिर्फ अहिल्याबाई होलकर जी ने बनाई वो है।
छोटी सी है,
अब बढ़ाई, अब वो कॉरिडोर बना के बड़ा कर।
वो तो अलग बात है ना, वो तो कॉरिडोर है। लेकिन जो अहिल्याबाई ने बनाया है मेरे ख्याल से वो 300 गज का भी नहीं है, क्योंकि हिंदू भाई अम, अम, ये अयोध्या में सबसे विशाल मंदिर अब बना है।
हम्म। हम्म।
हजार साल के बाद उत्तरी भारत में एक विशाल मंदिर अयोध्या में बना है। नहीं तो उससे पहले जो जो मंदिर बने वो छोटे छोटे बने। और अहिल्याबाई ने तो तब बनाया जब मुगल साम्राज्य पतन की ओर बढ़ गया था, लेकिन तब भी ये खौफ था कि भाई डर था कि पता नहीं कब दोबारा आक्रमण हो जाए। अहिल्याबाई ने सोमनाथ में भी मंदिर बनाया।
हम्म।
उन, देखिए कितनी उनकी दृष्टि थी, क्या क्या स्थान चूज किए।
हम्म।
तो उन्होंने सोमनाथ में भी बनाया और सोमनाथ का जो मंदिर बनाया उसकी विशेषता ये है कि जो लिंग है ना उसको बेसमेंट में रखा और बेसमेंट की छोटी, ताकि एक एक आदमी ही एक बार जा सके, ताकि कोई आक्रमण करके वहां पर नहीं पहुंचे।
अच्छा। ओके।
अदरवाइज जैसे हम मंदिर जाते हैं तो जो ग्राउंड फ्लोर होता है उसमें ही मेन मूर्ति होती है, इजंट इट?
हम्म। हम्म। यस।
तो इमेजिन करिए कि वो सोमनाथ में बेसमेंट में लिंग मिलेगा और बेसमेंट जाने के लिए जो सीढ़ी है वो एक एक आदमी एक समय पे जा सकता, क्योंकि तब भी उनको था कि भाई कोई आक्रमण ना हो।
तो मैं वापस एक थोड़ा सा रिवीजन लेना चाहता हूँ इस चीज़ का कि पहले जहाँ पे रजिया सुल्तान ने मॉस्क बनाया अपना, वो पहला था आदि विश्वनाथ या आदि विश्वेश्वर, फर्स्ट काशी विश्वनाथ का मंदिर।
हाँ। नहीं, बात सुनो, पहला मंदिर कुतुबुद्दीन ऐबक ने तोड़ दिया।
हम्म।
उस स्थान पर बेगम रजिया ने मस्जिद बनाई, तो वो स्थान हो गया, वो वापस नहीं आया।
हम्म। हो गया, हम्म।
लेकिन सत्रहवीं शताब्दी में जय सिंह, जयपुर के राजा, उन्होंने रजिया मस्जिद के बिल्कुल पास एक और मंदिर बनाया, विश्वेश्वर
हम्म। हाँ। ओके। फिर जो दूसरा मंदिर बना वो यही था, आपने एक और नाम लिया था
अविमुक्तेश्वर, लेकिन वो भी टूट गया।
अविमुक्त, वो भी टूट गया।
हाँ,
फिर अब तीसरा बना GYANVAPI की जो अहिल्याबाई ने बनाया,
अहिल्याबाई का तो लास्ट है।
वो फोर्थ है।
हाँ
ओके, तो चार चौथा स्थान है ये।
हाँ।
बाप रे। और इसलिए तो उधर नंदी जी भी है जो अपने।
अच्छा, आज दूसरी बात यह है कि अगर आप GYANVAPI मंदिर गए हैं तो आप देखेंगे कि जो लिंग है वो मंदिर के केंद्र में नहीं है, वो एक किनारे पे है।
हाँ। हाँ। हाँ।
और किनारे पे क्यों है?
मान्यता है लोगों की कि जो पुजारी थे वो लिंग को लेके भाग गए और अपनी कुटिया में उसका पूजा वगैरह करने लगे। और जो कुटिया में उन्होंने लिंग रखा अपना, तो वो कुटिया उस स्थान पे है जहाँ पे लिंग अब है, क्योंकि अहिल्याबाई ने कहा अब हम दोबारा इनको अपरूट नहीं कर सकते।
हम्म। अच्छा। हाँ।
तो मानना है कि ये जो जगह है ये पुजारी की कुटिया थी।
ओके, तो ये जो अभी प्रेजेंट विश्वनाथ मंदिर है वो, पर जो GYANVAPI है जो अभी भी प्रूव होने हो ही गया है ऑलमोस्ट, कि वो जो फवारा बोलते हैं ये, उधर ही तो नंदी जी मुंह सिर मुंह करके बैठे।
वहां पे तो अरे बात सुनो, एएसआई की रिपोर्ट पढ़ो,
हाँ।
उसमें कोई डाउट ही नहीं रहा, सब कुछ है। उनको वहां पे मूर्तियां मिल गई और जो मस्जिद पार्टी वो कहती है ये तो ना वर्कशॉप थी, वर्कशॉप थी तो कलाकार यहाँ पे मूर्तियां बनाते थे, तो इसलिए मूर्तियां वहां पे पड़ी हुई हैं।
हम्म। अच्छा। हम्म। पर वहां पे हमारे हमारे शिवलिंग, इतने बड़े शिवलिंग के उधर वहां पे वजू खाना था उनका।
बात सुनो, और भी इतना कुछ मिला है वहां। जो एएसआई रिपोर्ट है, क्योंकि वजू खाना का अभी इन्वेस्टिगेशन नहीं हुआ है ना, तो वो तो अभी जैसे स्टे किया था, अब वो कह रहे हैं कि वहां पे भी इन्वेस्टिगेशन कर सकते हैं।
हम्म। ओके। हम्म।
लेकिन जो बाकी परिसर है उसमें तो क्या क्या मिला है, और एक शिलालेख मिला है जो लिखता है, जिसमें कहा गया है कि और औरंगजेब ने ये मस्जिद बनवाई है, और उस शिलालेख में ये भी नीचे है कि सन व्हाटएवर उसमें मरम्मत हुई थी, तो वो तक वहां पे रिकॉर्डेड है, तो इसमें कोई डाउट नहीं है।
हम्म। हम्म। ओके।
You know ASI report is absolutely मतलब आई ओपनिंग।
Indisputable, yes.
और जो उन्होंने पिक्चर्स, वॉल्यूम फोर सिर्फ पिक्चर्स का है, जो उन्होंने पिक्चर्स खींची हैं, जो जो उनको मिला है, इतना कुछ मिला है कि मतलब इतने छोटे छोटे शिवलिंग, बड़े, मतलब अंदर भी तो इतने मिले हैं।
हम्म। हम्म।
You know एक भक्त ऐसे करके, हाँ, वो मैंने अपनी पुस्तक में वो फोटो मैंने इस्तेमाल की है, you know like this.
<laughs>
इतने शिवलिंग्स तो इतने मिले हैं, हनुमान, और अच्छा कितने भाषा, मतलब तेलुगु में कितने भाषाओं में वहां पे इंस्क्रिप्शंस मिले हैं, which shows that people were coming from all over India, you know, and it is. और ये तो सब कुछ दिख रहा था ना हमको, इतना एक्सकवेशंस नहीं भी करते तो हमको दिख रहा था कि मंदिर है।
बाहर।
अब तो कोई गुंजाइश नहीं रही ना।
मतलब हिंदू समाज ने अपना पूरा धैर्य रख के एएसआई, साइंटिफिक, लीगल सब किया है और ये लोग तो तोड़ देते थे,
मतलब कितना बात सुनो, और हमारे को आंखों से नहीं दिख रहा कि वो मंदिर की दीवार है।
फिर भी एएसआई करना पड़ा ना।
हाँ, और उसके बाद भी पता नहीं क्या होगा।
<laughs>
भाई एएसआई ने तो रिपोर्ट दे दी, बिल्कुल कंक्लूजन में है कि मंदिर था, ठीक है।
हाँ जी।
अब मंदिर था उसके बाद क्या होगा?
पता नहीं, अभी तो हमें थोड़ा सा एक लड्डू दे दिया छोटा सा कि आप पूजा कर लीजिए, तो व्यास गृह में प-,
जो वो एक छोटा सा कुटिया है भाई, तो कुटिया है और बेसमेंट में है, और वो कुटिया में जो पूजा हो रही थी वो भी मुलायम सिंह ने 1993 में बंद कराई।
हाँ जी, और उससे क्या होगा? हाँ।
मतलब कि what do we say of this country. मैं ये कहूंगी कंक्लूजन में कि इस लोगों, इस देश की जनता, इस देश के लोग नेताओं से बहुत बड़े हैं।
हम्म। हाँ जी, और यही उन्हें अपने घुटनों पे ला के रख सकते हैं कि अब जो हमें चाहिए उसका समय आ गया है।
अब क्या करेंगे, लेकिन इतिहास में उन्होंने सबूत दिया है कि हमारे नेता कितने भी बौने हों, हम उनसे बहुत ऊंचे।
हम्म। और हमारे पूर्वजों ने वो प्रूव किया है।
बिल्कुल।
उसी के साथ बहुत बहुत धन्यवाद। आपने जो आज स्टोरीज बताई है, मेरे तो मैं, मैं तो बहुत ही अंदर से हिल चुका हूँ, पर मैं होप करता हूँ कि हमारे व्यूअर्स जो हैं वो भी इसको उस तरीके से ले और ये जो चीज़ है ये इन्हें इंस्पायर करे, ये इन्हें अवेयर बनाए कि हमें अभी कितनी बड़ी और सिविलाइजेशनल बैटल लड़नी है।
Thank you so much. लेकिन मैं एक ऐड करना चाहूंगी कि आपके दर्शकों ने ये जान लिया होगा कि मैं भक्त की तरह ज्यादा बोली और इतिहास की तरह कम, इतिहासकार की तरह कम, बट मैंने जो फैक्ट्स दिए हैं वो हिस्टोरिकल फैक्ट्स हैं।
हम्म। हम्म। यस।
भावना मेरी अलग हो सकती है, लेकिन जो मैंने तथ्य पेश किए हैं वो इतिहासकार के नाते पेश किए हैं, लेकिन मैं भी भक्त हूँ इस सभ्यता की, इस संस्कृति की।
अगर आप भक्त नहीं होते तो जो लेवल पे आपने रिसर्च की है और ट्रू रिसर्च की है, ये लेफ्टिस्ट हिस्टोरियंस वाली रिसर्च नहीं की है, अगर आप भक्त नहीं होते, आपका वो एक ड्राइविंग फैक्टर नहीं होता, तो आप शायद वो कर ही नहीं पाते।
Thank you so
तो अगर आप, अगर अपने आप को आप भक्त नहीं भी मानते, मैं तो ज़रूर मानता आपको।
much. मैं अपने आप को भक्ति मानती हूँ। Thank you so much for having me. I hope कि आपके दर्शकों को ये हमारा podcast अच्छा लगे।
Yes, thank you so much. जय श्री राम।
जय श्री राम।